दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बड़ा अपडेट है रीट पात्रता जो तिरासी अंकों पर पास की गई थी। तो दोस्तों जिनके बयासी अंक थे या उससे कुछ कम थे उनको भी अब पात्र घोषित किया गया है। राजस्थान हाईकोर्ट ने यह फैसला दिया है। पूरी अपडेट मैं आप लोगों को देने वाला हूं। साथ ही जो रिमूवर्स चल रहे हैं उनके बारे में भी बताएंगे कि क्या कुछ ये पूरा फैसला है और जिनके कितने अंक हैं वो फॉर्म भर सकते हैं, वो पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं। राजस्थान हाईकोर्ट का फैसला है, कहीं से भी कोई फेक जानकारी बिल्कुल भी नहीं है। सबसे पहले यहाँ पर फर्स्ट इंडिया न्यूज़ की आप लोग जानकारी देखें। रीट पात्रता परीक्षा 2022 से जुड़ा प्रकरण, चौवन पॉइंट पचास अंक लाने वाले जो अभ्यर्थी हैं उनको हाईकोर्ट से राहत मिली है। यानी कि चौवन पॉइंट पचास का मतलब है बयासी से भी पॉइंट पच्चीस कम। तो जितने अंक आप लोगों के अगर हैं तो यहाँ पर राजस्थान हाईकोर्ट ने उनको योग्य घोषित किया है आवेदन स्वीकार करने के लिए, यानी कि वो रीट का फॉर्म जो है मुख्य परीक्षा के लिए जो अड़तालीस हज़ार पदों पर कल विज्ञप्ति जारी की गई थी उसका फॉर्म भर सकते हैं। और ये पूरी खबर है, चौवन पॉइंट पचास प्रतिशत अंक प्राप्त करने वालों को भी हाईकोर्ट से मिली राहत। जस्टिस सुदेश बंसल की जो बेंच है उन्होंने आवेदन स्वीकार करने के आदेश दिए हैं। अभ्यर्थी अजय पाल सिंह ने दायर की थी याचिका। एडवोकेट कोमल गिरी और बजरंग सेपट ने भी याचिकाकर्ता की पैरवी की। यानी कि जो बयासी अंकों को लेकर के जो हाईकोर्ट में याचिका दायर की गई थी, क्योंकि जो सीटेट है, केंद्रीय पात्रता जो परीक्षा है, सेंटर लेवल का सीटेट, तो उसमें इस तरीके की व्यवस्था है कि बयासी अंकों पर सीटेट यहाँ पर पात्र घोषित कर देता है। लेकिन राजस्थान में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, जहाँ 55% तो कम से कम होने चाहिए अगर आप रिजल्ट कैटेगरी सॉरी सामान्य से अलग कैटेगरी के हैं तो। इसी को लेकर के ये याचिका लगाई गई थी। लेकिन अब दोस्तों यहाँ पर बोर्ड ने, राजस्थान हाईकोर्ट ने उनको पात्र माना है और कल ही चयन बोर्ड ने अड़तालीस हज़ार पदों पर भर्ती विज्ञप्ति जारी की थी। अब देखिए दोस्तों इसमें दो चीज़ें हैं। अब आपका जिनके भी चौवन पॉइंट पचास प्रतिशत या इससे ज़्यादा अंक हैं, यानी कि तिरासी से जो कम हैं, तो उन सबके लिए सूचना ये है जो मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। देखिए फिलहाल इसका जो आदेश है, हाईकोर्ट ने अपने आदेश में क्या सबको मान्य किया है या याचिकाकर्ताओं को? मेरी जो जानकारी उसके अकॉर्डिंग तो याचिकाकर्ताओं को ही कहा गया है, लेकिन फिर भी हमें वेट करना चाहिए कि क्या सिर्फ याचिकाकर्ता शामिल होंगे या फिर अन्य जो अभ्यर्थी हैं जो इसी तरीके से जिनके मार्क्स हैं वो भी शामिल होंगे। ये दोस्तों शाम तक पता चल जाएगा जब कोर्ट के जो आदेश हैं, अपने आदेश में कोर्ट ने क्या कहा है, अपने फैसले में कोर्ट ने क्या कहा है, तब पता चलेगा। कई बार क्या होता है ऐसे मैटर्स को लेकर के कि जो हाई कोर्ट्स होते हैं या हमारे जितने भी सुप्रीम कोर्ट्स वगैरह, वो क्या करते हैं, जो याचिका जिन्होंने लगाई थी उन्हीं को लाभ दे देते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि एक आदमी ने याचिका लगाई और उसका लाभ बीस हज़ार ऐसे लोग थे उनको मिल गया। तो कई बार ऐसा होता है कि जो याचिकाकर्ता होते हैं उन्हीं को मान्य किया जाता है। अब इस मामले में देखने वाली बात ये होगी, शाम तक विस्तृत रूप से पता चल जाएगा। हालांकि हम एडवोकेट कोमल गिरी जी से भी कांटेक्ट करने के मैं पूरे मैटर को समझने की कोशिश करूंगा, लेकिन शाम को आपको अपडेट कर दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल रीट या अन्य भर्तियों से अगर आप जुड़े हुए हैं तो हमारा टेलीग्राम जो चैनल है उसे ज़रूर आप लोग फॉलो कर लें, उसे ज्वाइन कर लें, ताकि आपको हर एक जो अपडेट है मिलते रहें। तो दोस्तों ये जानकारी थी, शाम तक बता पाएंगे आपको विस्तृत तरीके से कि क्या जिनके चौवन पॉइंट पचास हैं या इससे ज़्यादा हैं वो सभी एलिजिबल हैं, यानी कि तिरासी से तो कम और चौवन पॉइंट पचास या उससे ज़्यादा हों तो उनको एलिजिबल किया गया है। लेकिन क्या सभी होंगे या सिर्फ याचिकाकर्ता, ये शाम को पता चलेगा। लेकिन यहाँ पर इस फैसले से एक बात तो स्पष्ट है कि यहाँ पर हाई कोर्ट एलिजिबल कर चुका है। ऐसे बहुत सारे लोग अगर मान ली याचिकाकर्ता कोई करेंगे तो फिर बहुत सारे लोग इस तरीके से उन्होंने पिटीशन फिल की हुई है, वो लोग फिर से पिटीशन फिल करेंगे, तो ये चीज़ है। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।